नमस्कार दोस्तों, मैं अंशुल, मैं आप सभी का अपने चैनल Tech and Target पर स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की वीडियो में हमारे साथ है आशीष, जिनका प्लेसमेंट हो चुका है एक्सेंचर में। तो दोस्तों आज की वीडियो में ये अपना पूरा का पूरा recruitment प्रोसेस, सारी चीजें बताएंगे कि क्या-क्या चीजें, क्या-क्या चीजें इन्होंने की, किन-किन चीजों की इन्होंने हेल्प ली while he was preparing for Accenture. तो मेक श्योर इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि, अ, आशीष ने काफी मेहनत की थी इस अपॉर्चुनिटी के लिए एंड उन्होंने इसको ग्रैब अप भी किया है। तो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं आशीष के इंट्रोडक्शन के साथ।
हेलो अंशुल भाई and hello everyone. I am Ashish Shah and I am from a town Sanawad near Indore. I have recently got placed at Accenture and today I am here to share the same experience of entire hire, hiring process of the company. It's all thanks to Anshul bhai for inviting me. Thank you very much.
Okay, so first of all मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है, जो भी ये वीडियो देख रहा है कमेंट सेक्शन में आशीष को कॉन्ग्रेचुलेशन जरूर विश कीजिएगा। तो आशीष, जैसा कि आपका ये सिलेक्शन हुआ है, तो पहले बताइए क्या ये ऑन कैंपस था या फिर ये ऑफ कैंपस था?
ये ऑन कैंपस hiring थी भैया। मेरी कॉलेज है एम आई टी एस ग्वालियर, वहाँ पर ऑन कैंपस आई थी ये कंपनी।
अच्छा, ऑन कैंपस। अच्छा, ऑन कैंपस आई थी। तो आशीष ये बताइए, जब आपको पता चला ऑन कैंपस आई थी, तो इसमें कौन-कौन से डिफरेंट स्टेजेस थे, कैसे आपको बताया गया कि ये आपका recruitment प्रोसेस रहेगा, तो आपका recruitment प्रोसेस क्या था?
हाँ हाँ हाँ, तो मैं शुरू से ही शुरुआत करूंगा। यानी पहले आपके पास मेल आती है एसेंचर की ओर से, वहां पर डिटेल्स को सही फिल करना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि कुछ बच्चों के वहीं पर फॉर्म रिजेक्ट हो गए थे तो वो आगे हायरिंग प्रोसेस में जा ही नहीं पाए। और पैन कार्ड यहाँ पर बहुत जरूरी होता है, उसके बिना ये अलाउ नहीं करते हैं आइडेंटिटी वेरिफिकेशन के लिए। देन यहाँ पर चार राउंड्स होते हैं टोटल। पहला cognitive and technical round, second coding round, third communication round and then interview. So coding and technical round में क्या होता है, यहाँ पे 90 क्वेश्चंस होते हैं, 90 मिनट्स होते हैं आपके पास सॉल्व करने के लिए। इसमें मेनली आपके पास सेक्शंस होते हैं reasoning, pseudo code, MS Office questions, cloud and networking and English. तो ये सारे पैटर्न्स में 90 क्वेश्चंस होते हैं और इसमें लगभग ये भी फिक्स है कि किस सेक्शन से कितने क्वेश्चंस आएंगे। यानी मैंने यहाँ पर लिख रखा है कि रीजनिंग के 33 आते हैं, सूडो कोड के 18, इंग्लिश के 17, एमएस ऑफिस के 12 और क्लाउड एंड नेटवर्किंग के लगभग 10 आते हैं। एक यहाँ पर अलग बात ये थी हमारी हायरिंग प्रोसेस में कि हमें ये नहीं पता था कि सेक्शनल कट ऑफ भी हो सकता है, क्योंकि इतना श्योरली बताया नहीं जाता है और बताया हमें भी नहीं गया था। लेकिन कुछ बच्चों के एक्सपीरियंस से ये पता चला कि शायद यहाँ पे सेक्शनल कट ऑफ है, क्योंकि उनके क्वेश्चंस अगर ओवरऑल परसेंटेज की बात करें तो 50% हो गए थे, लेकिन फिर भी उनका राउंड वो क्लियर नहीं हुआ।
तो सेक्शनल कट ऑफ हो सकता है, ज़्यादा नहीं होता है, लेकिन तीन चार क्वेश्चन, अगर दस क्वेश्चन है तो तीन चार क्वेश्चन तो कम से कम आप करें, उतने में हो जाएगा वो। तो ये फर्स्ट राउंड की डिटेल्स थी। ये फर्स्ट राउंड जो ये हुआ कोडिंग एंड टेक्निकल राउंड, इसके जस्ट क्लियर होने के बाद उसी दिन सेम डे पर कोडिंग राउंड स्टार्ट हो जाता है। अगर आपके पास आपका क्लियर राउंड नहीं होता है तो आपको सीधा मैसेज आ जाता है कि आपने क्लियर नहीं कर पाए हैं, और अगर क्लियर हो गया है तो आप कोडिंग राउंड के लिए एलिजिबल होते हैं उसी सेशन में। देन कोडिंग राउंड के लिए आपके पास 45 मिनट्स होते हैं और दो कोडिंग क्वेश्चंस होते हैं। पहले क्या होता था कि अगर आप एसी रोल के लिए भी जा रहे हैं ना, यानी 4.5 के लिए, तो कोडिंग राउंड के आपके क्वेश्चंस हों ये ज़रूरी नहीं था, यानी आपको अटेम्प्ट करना ज़रूरी था, लेकिन अगर क्वेश्चंस ना भी निकले तब भी आप एलिजिबल हो जाते थे इंटरव्यू के लिए। लेकिन इस बार हमारी कॉलेज में ये हुआ कि कोडिंग राउंड भी एलिमिनेशन राउंड था, यानी जिसका अगर क्वेश्चन नहीं हुआ है उसे वहां से ही बाहर कर दिया गया, उसे कम्युनिकेशन राउंड के लिए भी एलिजिबल नहीं रखा गया। तो ये मेरी कॉलेज की बात है, हो सकता है कि वहाँ पे कंपटीशन बहुत ज़्यादा था, बच्चे ज़्यादा थे, उन्हें शायद कम लेने होंगे तो उन्होंने क्राइटेरिया चेंज कर दिया हो, तो ये भी अलग बात थी। और क्वेश्चंस का लेवल भी अलग था, यानी आप यूट्यूब पर कहीं पर भी सर्च कर लो, जिन क्वेश्चंस जो हिस्ट्री में आ रखे हैं एसेंचर में, उनका और जो क्वेश्चंस हमारी कॉलेज में आए उनका कोई लेवल मैच ही नहीं है। यानी हमारी कॉलेज में डीपी तक के भी क्वेश्चन वहाँ पे आए थे, और एकदम इजी क्वेश्चंस जो आप यूट्यूब पर देखते हैं वो नहीं आए थे, वो तो एक भी क्वेश्चन किसी को नहीं आया। तो इस बार लेवल थोड़ा ज़्यादा था, हो सकता है कंपटीशन ज़्यादा है या डिमांड कम है, इसलिए भी हो सकता है। बाकी कॉलेजेस का तो मैं नहीं बता सकता, लेकिन मेरी कॉलेज में ये था सिनेरियो। देन क्योंकि मेरा कोडिंग राउंड क्लियर हो गया था, मेरे दोनों क्वेश्चंस हो गए थे, तो उसी दिन मुझे मेल आ गया कि अब आप कम्युनिकेशन राउंड के लिए एलिजिबल हैं। देन कम्युनिकेशन राउंड होता है, वो एलिमिनेशन राउंड नहीं होता है, वो नॉर्मली भी नहीं होता था, और हमारे यहाँ भी ऐसा किसी के साथ नहीं हुआ कि वो कम्युनिकेशन राउंड के बाद एलिमिनेट हो गया हो। तो कम्युनिकेशन राउंड में यही होता है कि आपको स्टोरी रीटेलिंग करनी होती है, कोई आपको टॉपिक दे दिया तो उसमें आपको थर्टी सेकंड्स तक बोलना है, वो जो बोल रहे हैं उसे रिपीट करना है, ऐसे पाँच छः टास्क रहते हैं, लेकिन उसमें कोई भी ह्यूमन इन्वॉल्व नहीं रहता, पूरा मशीन से ये होता है, यानी मशीन ही आपसे कम्युनिकेट करती है और उसे ही आपको रिप्लाई देना है। देन फाइनली इंटरव्यू राउंड होता है, जिसमें थोड़ा पाँच से दस दिन की गैप थी वहाँ पर, उसके बाद इंटरव्यू हुआ। तो अब इंटरव्यू से चालू करते हैं कि मेरे हम्म,
आशीष आशीष नहीं आशीष, पहले आप इंटरव्यू की तरफ बढ़ने से पहले मुझे आप ये बताइए कि जो इसमें फर्स्ट राउंड होता है उसकी आपने प्रिपरेशन कैसे की, क्या क्या रिसोर्सेज आपने यूज की?
हाँ। हाँ हाँ बिल्कुल भैया। तो मेनली प्रिपरेशन हमारी यूट्यूब से ही थी, जहाँ पर बहुत सारे चैनल्स थे। आपके चैनल्स में भी आपने कुछ टॉपिक्स पर वीडियो डाल रखी है एमएस ऑफिस और इन पर, तो आपका चैनल था। फिर मैं कुछ नाम ले सकता हूँ यूट्यूब चैनल्स के?
या या बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ, जैसे टैलेंट बैटल करके एक चैनल है, मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है, ऑनलाइन स्टडी फॉर यू है, प्रेप इंस्टा है, कुछ छोटे चैनल नए जो आए हैं, Tech Buddy, tech techno UF, ये सारे चैनल्स, और इनके ही कुछ चैनल्स की वेबसाइट्स भी हैं, तो वहाँ से भी,
श्योर। तो ये मतलब ये सारे चैनल्स ने आपकी काफी हेल्प की है। अच्छा, ओके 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 ओके।
हाँ हाँ, उनकी वेबसाइट्स भी है, तो वहाँ पर भी जो क्वेश्चंस हैं, प्लस यूट्यूब पर भी जो इन्होंने डाल रखे हैं, प्लस एक यूट्यूबर है, उन्हों उनका हमारे पास कोर्स भी, यानी परचेज्ड कोर्स था, तो उससे भी पढ़ा हुआ था, तो उसने भी बहुत हेल्प की।
Oh that's great, lovely.
तो ये सारी चीजें, यानी यूट्यूब पर तो ऐसा कुछ था नहीं जो मैंने और मेरे ग्रुप ने पढ़ा ना हो। <laughs> ये सारी चीजें पढ़ी थी हमने।
और इसमें जो अ, आपका बताइए।
और ये तो मैं पहले राउंड की कह रहा हूँ, लेकिन इंटरव्यू की अगर मैं बात करूँ तो मैंने आपको ही दो मॉक इंटरव्यूज दिए थे एक्सेंचर के लिए ही स्पेसिफिक, उनसे मुझे बहुत ज़्यादा हेल्प हुई, क्योंकि दो तीन क्वेश्चंस में जहाँ पर मुझे कंफ्यूजन था और आपने क्लियर किया कि नहीं इसे ऐसे नहीं वैसे कह सकते हैं, तो वो एक्चुअल्स में क्वेश्चन मेरे से पूछे गए उसी तरीके से पूछे गए जैसे आपने पूछे थे, तो मैं उनका बेटर जवाब दे पाया।
ओके, तो आशीष अब से- सीधा स्टार्ट करते हैं आपके इंटरव्यू से कि इंटरव्यू में आपसे क्या क्या पूछा गया।
हाँ तो ठीक है, इंटरव्यू के मेरे जो भी क्वेश्चंस थे मैंने यहाँ पर सारे लिख लिए हैं ताकि कोई मिस ना हो जाए। तो इंटरव्यू स्टार्ट होता है मेरे इंटरव्यूअर के इंट्रोडक्शन से। उन्होंने खुद को पहले पूरा इंट्रोड्यूस किया कि वो कौन है, किस पोस्ट पर हैं, एक्सेंचर में कब से जुड़े हुए हैं, सब कुछ। देन पहला क्वेश्चन जो मुझसे पूछा गया वो था इंट्रोड्यूस योरसेल्फ। तो इंट्रोड्यूस योरसेल्फ का आंसर उसी पैटर्न में मैंने दिया जो आपने आपकी यूट्यूब चैनल पर बता रखा है, सेम पूरा वही एग्जैक्ट फॉर्मूला था। मैं कहाँ से हूँ, फ्रॉम वेयर आई बिलोंग, मेरा नाम क्या है, कॉलेज कौन सी है, फिर स्किल्स क्या है, प्रोजेक्ट कौन से हैं, अगर internship की है तो उसे मेंशन कर सकते हैं। देन हॉबीज, एक आधी पंच लाइन बीच में जो आपको बताए कि आप एक्टिव मेंबर हो, एंड आपकी स्ट्रेंथ्स। तो इन सब का ही जो मेरे पास पहले से प्री रिटर्न आंसर था वही मैंने पूरा बोल दिया। देन उसके बाद सेकंड क्वेश्चन था वो मेरे प्रोजेक्ट पर था कि tell me about the project you are most proud of, यानी here you need to tell about the project you have made, जो कि आपके पास पूरा पहले से ही होना चाहिए कि आपको क्या बोला जाएगा, क्योंकि एक्सेंचर में ये तो फिक्स है कि आपके प्रोजेक्ट पर आएगा ही आएगा क्वेश्चन। ये बात हमारी भी मॉक इंटरव्यू में हुई थी कि वो बिल्कुल पूछेंगे, और वही हुआ कि पहला क्वेश्चन वही आया कि आप प्रोजेक्ट के बारे में बताइए। तो प्रोजेक्ट के बारे में आप ऐसे शुरू कर दीजिए कि वो किस प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहा है, देन वो कैसे इस प्रॉब्लम को बहुत आसानी से सॉल्व कर रहा है, यानी आप प्रॉब्लम से शुरू किए, फिर उसका सॉल्यूशन बताइए, फिर कौन सी टेक्नोलॉजीज इंप्लीमेंट की है आपने, उसे इम्प्लीमेंट करने में कौन सी टेक्नोलॉजीज यूज की है, और टीम साइज क्या है, कितना टाइम लगा, ये सारी बातें आप मेंशन करेंगे तो दो तीन मिनट आराम से आप उस पर बोल सकते हैं। और अगर आपने वो एक फ्लो में बोल दिया तो फिर सामने वाले को आपका कॉन्फिडेंस आ जाता है कि इसे एक्चुअल में चीज़ें पता है। नेक्स्ट क्वेश्चन मेरा प्रोजेक्ट पर ही था कि how do you handle and resolve conflict.
एग्जैक्ट।
कि अगर आपके टीम मेंबर्स के बीच में कॉन्फ्लिक्ट हो जाता है तो आपने उसे कैसे हैंडल किया एंड कैसे उसे रिजॉल्व किया।
हम्म।
ये एक क्वेश्चन प्रोजेक्ट पर ही था उसके जस्ट बाद।
तो आपने इसका क्या किया?
तो इसका आंसर आप ऐसे दे सकते हैं कि हम्म, इसका आंसर ऐसे दे सकते हैं कि sir as there can be always be differences in area areas and interest and opinions. So as it was our case with us also, so whenever the situation arose, like we have differences in opinions, we sat together, we discussed each other's ideas, we tried to understand the other point person's point of view, and then after a certainable reasoning, whatever was suitable for the project and good for the project, we have implemented it. Then it doesn't matter whether the idea was mine or of my partner. So I must say, sir, we never had conflict, we always had discussion and we have complemented each other. तो यानी मैंने उसे ये कहा कि ऐसा नहीं था कि हमारे कॉन्फ्लिक्ट्स नहीं हुए, लेकिन जब भी हुए तो हमने उसका डिस्कशन करके और जो चीज़ हमारे प्रोजेक्ट के लिए सही थी उसे इम्प्लीमेंट किया, ना कि ईगो पर लेकर कि मेरी ही बात चलेगी या तेरी ही बात चलेगी। तो मैंने कॉन्फ्लिक्ट को डिस्कशन में वहाँ पे कन्वर्ट किया, तो वो बात उन्हें बहुत अच्छी लगी। तो इस तरीके से मैंने इसका पूरा आंसर दिया था। अगला क्वेश्चन उनका ये था कि if you are leading a team then how will you assign work to your team, यानी आप वर्क असाइन कैसे करेंगे। तो इसका मैंने थ्री पॉइंट्स में जवाब दिया था। पहला कि I will understand the problem thoroughly, यानी कि मुझे किस बारे में सोचना है उसके बारे में मैं पूरी तरीके से पहले जान लूँगा कि मेरा वर्क क्या है जो मुझे असाइन किया गया है। दूसरा ये कि मेरी टीम कौन है, मतलब नोइंग माई टीम, मेरी टीम के पास क्या टैलेंट है प्लस मुझे क्या चाहिए, तो उनके राइट मैच को कर कर कि जिसकी किसकी क्या स्किल है प्लस वर्क ये कौन सा कर सकता है उस स्किल पर, ये मैच करूँगा। और तीसरी स्टेप ये थी कि ऐसा भी हो सकता है कि कोई ऐसा काम है जो अभी किसी को नहीं आता पूरी टीम में, जो कि नया ही काम होगा किसी के लिए भी। देन वहाँ पर आ जाती है पर्सनैलिटी ऑफ माई टीममेट, यानी ऐसे कितने लोग हैं जो सच में नई चीजों को बहुत जल्दी सीखना चाहते भी हैं और कर भी सकते हैं, उन्हें मैं वो नई चीज दूँगा। क्योंकि तो सर ने यही बोला कि मैं तुमसे ये पूछने ही वाला था कि अगर कोई स्किल ना हुई तो तुम क्या करोगे, तो उसका मैंने पहले ही दे दिया था जवाब। ये मतलब मेनली क्वेश्चंस थे जो मेरे प्रोजेक्ट पर थे, तीन क्वेश्चन थे। देन अगला क्वेश्चन था कि how do you manage work life balance, यानी ये उन्होंने सीधा सीधा नहीं पूछा था, उन्होंने ऐसे पूछा था कि आपकी कॉलेज तो इंदौर में है नहीं, सनावद में है नहीं, आप ग्वालियर में हैं, तो फिर आप घर से कैसे मैनेज करते हैं, क्या अप डाउन करते हैं या वहीं रहते हैं। तो मैंने कहा कि मैं ग्वालियर में ही रहता हूँ और मेरी फैमिली से मेरी रोज़ाना भले ही पाँच मिनट लेकिन बात हो जाती है, तो पता चल जाता है ये घर पे कैसे क्या चल रहा है। जब भी वेकेशंस मिलते हैं तो मैं चले जाता हूँ। और मैं ये भी कहूँगा, मैंने इसमें ये ऐड ऑन किया था कि आई मस्ट से कि my family is also very supportive to me when it comes to my career, they never compromise and they are absolutely okay with me shifting to other cities or location for the growth of my career.
तो मैंने ये भी बोल दिया कि मेरी फैमिली भी सपोर्टिव है कि अगर आप मुझे कहीं दूसरी लोकेशन पर रीलोकेट करेंगे अगर जॉब में, तो वहाँ पर भी मेरी फैमिली को कोई दिक्कत नहीं है और मैं जा सकता हूँ। तो ये क्वेश्चन भी मैंने फिर उनको साथ में ही बता दिया इस बात की हिंट ये था। फिर तीन मैं कह सकता हूँ कि टेक्निकल क्वेश्चंस थे, ज़्यादा टेक्निकल क्वेश्चंस थे नहीं पूरे इंटरव्यू में, ये तीन ही मेनली थे, जिसमें पहला था कि tell me about no SQL, क्योंकि मैंने इंट्रोडक्शन में कहा था कि मुझे डीबीएमएस आता है, जावा आता है, तो उन्होंने फिर नो एसक्यूएल पे पूछा।
ओके।
तो ये तो टेक्निकल क्वेश्चन है, आपके अंडरस्टैंडिंग पर ऊपर है, आपको जितना भी आता है आप दो तीन मिनट बोल दें कि भाई रिलेशनल डेटा से, डेटाबेस से अलग जो डेटाबेसेस होते हैं उनके बारे में, वो सारा आप बोल सकते हैं उसके बारे में। फिर उसके बाद एक और चीज़ जो एसेंचर इंटरव्यू में पूछते ही पूछते हैं, जो हमने भी मॉक इंटरव्यू में डिस्कस किया था कि इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज पे वो पूछेंगे। तो उन्होंने पूछा कि tell me about cloud computing. तो पहले क्या था कि हमने ये डिस्कस किया था कि हो सकता है कि वो ऐसे बोलेंगे कि इमर्जिंग टेक्नोलॉजी के बारे में बताओ, तो मैं कह दूंगा कि मेरी एआई पढ़ी हुई थी तो मैं एआई बता दूंगा। लेकिन आपने मॉक इंटरव्यू में कहा था कि हो सकता है कि वो डायरेक्ट नाम लेके बोल देंगे, कि वो ऐसा नहीं कहेंगे कि एआई के बारे में बताइए, हो सकता है वो बोल देंगे क्लाउड कंप्यूटिंग के बारे में बताइए। तो मैं प्रिपेयर्ड था उस चीज़ के लिए, मैंने पहले से मेरा ब्रीफ तैयार था, तो मैंने आंसर दे दिया। तो मैं ये कहूँगा कि आप इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज में भी एटलीस्ट दो तो पढ़ ही लें, जैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पढ़ रहे हैं तो क्लाउड कंप्यूटिंग का भी थोड़ा ब्रीफ पढ़ लो, क्योंकि हो सकता है वो डायरेक्ट नाम लेकर बोल दें। तो इस पर ये क्वेश्चन था व्हाट इज क्लाउड कंप्यूटिंग, और देन इसी पे फॉलो अप क्वेश्चन था कि advantages and disadvantages of cloud computing. तो एडवांटेजेस आप बता सकते हैं कि आपको सारा इंफ्रास्ट्रक्चर एंड आर्किटेक्चर खरीदने की जरूरत नहीं है, आप पे एज यू गो मॉडल पर रेंट पर ले सकते हैं। और डिसएडवांटेजेस में आप प्राइवेसी की बात बता सकते हैं कि क्योंकि आपका डेटा आप किसी थर्ड पार्टी पर रिलाय कर रहे हैं तो आपके डेटा की प्राइवेसी का इश्यू तो हमेशा ही है, क्योंकि वो आपके डेटा को एक्सेस कर सकता है जो भी क्लाउड कंप्यूटिंग सर्विस प्रोवाइडर है वो। तो ये तो टेक्निकल क्वेश्चन है, आपके अंडरस्टैंडिंग पर है, आपको जितना पता होगा आप बोल सकते हैं इसके ऊपर। देन उनका अगला क्वेश्चन था कि why do you want to join Accenture, यानी एक्सेंचर ही क्यों, आपको एक्सेंचर क्यों ज्वाइन करना है। तो इसमें आपको क्या करना है, आपको एक्सेंचर की क्वालिटीज बतानी है, उसकी विशेषताएं बतानी है कि एक्सेंचर में ऐसा क्या है। यानी you can say Accenture is among the most admired company in the world, Accenture is admired as the among the top 10 great places to work in. Accenture focuses heavily on retraining its employees, investing over $1 billion every year. Accenture एक growth oriented company है. It is focusing heavily on artificial intelligence, planning to invest over $3 billion.
तो ये आप अगर फिगर्स उन्हें बताएंगे और एक्चुअल उनके अवार्ड्स जो उन्हें मिले हैं, तो अगले को, सामने वाले को पता चलेगा कि आप कंपनी को लेकर सीरियस हैं और आपने स्टडी की है कि एक्सेंचर क्या कर सकती है और क्या कर रही है। इसी में मैंने एक मोटिवेशनल लाइन भी उनकी डाल दी थी कि जैसे क्या कि ये सब चीजें तो है ही है कि जो पर्क्स हमें मिल रही हैं एक्सेंचर के पर, और एक्सेंचर इतनी बढ़िया कंपनी है, लेकिन एक लाइन हमारी रिस्पेक्टेड सीईओ की मिसेस जूली स्वीट्स की, जिसने मुझे बहुत मोटिवेट किया, वो लाइन ये थी कि we at Accenture care deeply about what we do and the impact that we have with our clients. तो इससे पता चलता है कि कंपनी कितनी थॉटफुल कंपनी है। अब ये लाइन उनकी वेबसाइट पर थी एक्सेंचर की, तो आप ये जरूर करें कि जिस भी कंपनी का इंटरव्यू देने जा रहे हैं एक बार उसकी वेबसाइट जरूर विजिट कर लें, तो आपको बहुत सारी चीजें और बहुत क्वेश्चंस के आंसर्स तो वहीं पर मिल जाएंगे। जैसे इन अवार्ड्स की जो मैंने बात की, ये सारे उनकी वेबसाइट पर ही मेंशन है, ये लाइन भी वेबसाइट पर ही मेंशन है, उनके कितने एम्प्लॉयज हैं वगैरह, ये सारी चीजें वहां पर है।
Exactly.
तो इस क्वेश्चन का आंसर वहां से देख सकते हैं। फिर आता है क्वेश्चन ऑफ द इंटरव्यू, यानी जहां से आपका क्वेश्चन इंटरव्यू बन जाएगा या तो बिगड़ जाएगा। बस ये क्वेश्चन आदमी इसीलिए पूछता है कि अब आखिरी में इसका क्या करना है। तो क्वेश्चन था कि why should we hire you, और ये क्वेश्चन भी हमारा डिस्कशन हुआ था कि पूछेगा ही कि why should we hire you. तो इसका आंसर आपको है ना बहुत डीप देना चाहिए जब भी दो, यानी थोड़ा सोच समझ कर दो कि क्या बोल रहे हैं। तो मैंने ये कहा था कि sir you should hire me because my mindset and my personality resonates with the culture of Accenture. Having said that, I here I want to highlight two points. तो इसमें मैंने दो पॉइंट्स क्या हाईलाइट किए थे। पहला ये क्या एम्ब्रेस डाइवर्सिटी, क्योंकि एक्सेंचर की ये बात हमें पता होनी चाहिए और पता ही है सबको कि वो डाइवर्सिटी पे बहुत फोकस करते हैं, यानी मेल फीमेल रेशियो वो मेंटेन करके चलते हैं, और जो भी उनके चीज़ें होती है सोशल मीडिया पर, लिंक्डइन पर, वहाँ पर रिफ्लेक्ट होती है बात कि वो डाइवर्सिटी में बहुत बिलीव करते हैं। तो आई एम्ब्रेस डाइवर्सिटी, और इसी में आपको रीजन भी देना है कि क्यों, हम कैसे मान लें। सो मैंने ये कहा था this is why, that is why we are working as a team from last three years, whether it being our social and cultural group और our sports team, where we have people from different places, religion and gender as well. तो ये मैंने ये भी कह दिया कि मैं क्यों ये बात कह पा रहा हूँ। और दूसरी बात ये है कि along with my cognitive knowledge I have I have working on developing emotional intelligence, which helps me knowing my team better and enhances my collaborative skills.
That's great.
तो कॉग्निटिव नॉलेज तो है ही, यानी किसी और किसी और बंदे में भी मिल जाएगी इतनी कॉग्निटिव नॉलेज तो, जो राउंड्स मैं क्लियर करके आया हूँ। लेकिन एक इमोशनल इंटेलिजेंस का जो पॉइंट है, क्योंकि मुझे यहाँ पर अकेले तो वर्क करना नहीं है, मुझे टीम में वर्क करना है, whether it being as a team member और अ टीम लीडर, तो वो चीज़ भी आपके अंदर होनी चाहिए। तो ये दो पॉइंट्स मैंने वहाँ पे हाईलाइट किए थे, why should we hire you में। तो इसका उन्होंने थोड़ा बोला कि हाँ आपका थोड़ा यूनिक आंसर लगा मुझे।
तो इसमें भी मतलब आपके इंटरव्यू के इंटरव्यूअर के चेहरे से पता चल जाता है कि अब ये क्या सोच रहा है अपने बारे में। तो ये क्वेश्चन था। फिर अगला क्वेश्चन उन्होंने ये पूछा।
तो आशीष अच्छा एक और क्वेश्चन पूछा है।
हम्म हाँ हाँ, क्वेश्चन अभी दो तीन और हैं, यानी लास्ट ही है।
Continue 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 no problem continue
हाँ हाँ, तो नेक्स्ट क्वेश्चन उन्होंने पूछा कि have you learn something recently और you are learning something. तो इसमें मैंने टेक्निकल में गया ही नहीं, मैंने ऐसे आंसर दे दिया कि yes sir, I am learning and focusing on enhancing my communication skills that that includes English speaking and body language. तो उनके पास ज़्यादा कुछ था ही नहीं इसके बारे में पूछने के लिए कि जहाँ वो फंसा सकते हैं, तो ये मैंने अलग से बोल दिया था। और लास्ट क्वेश्चन उन्होंने ये पूछा, अच्छा प्रोजेक्ट में उन्होंने ये पूछा था कि is this your recent project. तो अगर आप जिस भी प्रोजेक्ट पर आपको कॉन्फिडेंस है आप हाँ ही बोले कि हाँ ये रिसेंट प्रोजेक्ट ही है। और लास्ट क्वेश्चन बस यही था कि एनी क्वेश्चंस फॉर मी। तो उनके लिए क्वेश्चंस मैंने पूछा, मैंने बोला था कि can I ask to sir, तो उन्होंने कहा हाँ ऑफ कोर्स। तो मैंने पहला क्वेश्चन ये पूछा था कि I want to know and I am curious about what is the training that is given to as a fresher when we are joining Accenture. तो इससे ये पता चलता है कि मैं क्यूरियस हूँ जानने में, सीखने में, समझने में।
exactly.
और दूसरा क्वेश्चन ये था कि how a day of a employee at Accenture looks like in a technical role, यानी वो दिन भर क्या करता है, क्या चीज़ें सीखता है, कैसे लोगों से मिलता है, क्या काम करता है। तो ये आपका ये शो करता है कि आप कंपनी में इंटरेस्टेड हैं, आप ऐसे ही कोई ऐसे इंटरव्यू देने नहीं आ गए कि कोई और कंपनी भी पीछे पड़ी है और ये कंपनी भी है। मैं सीरियस हूँ इसलिए मैं ये क्वेश्चंस पूछ रहा हूँ। तो बस इस तरीके से मेरा इंटरव्यू एंड हुआ था।
ओके आशीष ये बताइए पूरे इंटरव्यू में कोई ऐसा टाइम था जहाँ आप किसी क्वेश्चन का आंसर नहीं दे पाए हो?
मेरा जो टेक्निकल एक था ना नो एसक्यूएल क्वेश्चन, उसका मैंने आंसर जरूर दिया था, लेकिन मुझे लगता है कि मैं और अच्छे से दे सकता था, क्योंकि मैं पूरा डीबीएमएस प्रिपेयर करके गया था जो सीक्वल वाला पार्ट था, और उन्होंने वो सारा छोड़ के नो, नो सीक्वल पूछ लिया।
हम्म ओके
बाकी एक दो क्वेश्चन जैसे ही क्लाउड कंप्यूटिंग वाला फंस सकता था, लेकिन क्योंकि हमारी मॉक इंटरव्यू में उस पर बात हो गई थी तो मैंने वो भी प्रिपेयर कर लिया था, तो वो भी नहीं फंसा फिर।
ओके तो आशीष अब जैसे आपका तो सिलेक्शन हो गया है तो आप आने वाले स्टूडेंट्स को क्या सजेशन या क्या टिप्स दोगे कि कैसे उनको अपने पूरे अगर वो कोई भी स्टूडेंट अगर एक्सेंचर रिक्रूटमेंट के लिए प्रिपेयर कर रहा है सो उसको कैसे अपने प्रिपरेशन को स्टार्ट करनी चाहिए चाहिए और किन किन रिसोर्सेस को उसको यूज करना चाहिए?
हाँ। हाँ, तो फर्स्ट राउंड की जहाँ तक बात है कॉग्निटिव और कोडिंग की, तो कोडिंग में तो वो ट्री, ग्राफ, डायनामिक प्रोग्रामिंग इनमें जनरली नहीं जाते हैं। ये तो इसी बार हुआ है कि हमारी कॉलेज में ये क्वेश्चंस आए हैं, अदरवाइज आप array, string, bitwise, hash map, link list इतना पढ़ लें तो कोडिंग का क्लियर हो जाएगा। यानी मीडियम लेवल के क्वेश्चन ही आते हैं, इतने हार्ड नहीं आते हैं उसमें। और कॉग्निटिव की जहाँ तक बात है, यानी आप पहली बात की ये एप्टीट्यूड नहीं पूछती है, एक्सेंचर एप्टीट्यूड का एक भी क्वेश्चन नहीं पूछती है, रीजनिंग पूछती है वो, और रीजनिंग के ही थर्टी थ्री क्वेश्चंस होते हैं। तो इसे आप यूट्यूब से बिल्कुल पढ़ लें, जो मैंने चैनल्स बताए थे शुरू में वो सारे ही चैनल्स ही बहुत हैं, उन पर बहुत सारे क्वेश्चंस हैं पहले राउंड के लिए तो। और इंटरव्यू के लिए जहाँ तक बात है कि आप कुछ चीज़ें ना प्रिपेयर करके रखें, जैसे आपका जो प्रोजेक्ट है, पहली बात वो ग्रुप प्रोजेक्ट होना चाहिए। ग्रुप प्रोजेक्ट नहीं भी है तो उसे इमेजिन कर लो कि आपने और आपने दोस्त ने बनाया है और उसमें काम बांट लो कि ये फ्रंट एंड का मेरा है, ये बैक एंड का तेरा है, बस ऐसे बोलना है वहाँ पर। उन्हें नहीं पता है कि ये ग्रुप था भी कि नहीं था, आपको ऐसे प्रिटेंड करना है कि हाँ ग्रुप प्रोजेक्ट था।
Exactly, smart.
उसका इंट्रोडक्शन आप, हाँ, उसका इंट्रोडक्शन पूरा आप प्रिपेयर करके रखें, रिटर्न रख के रखें कि मैं क्या बोलूंगा, क्योंकि वो पूछेगा ही पूछेगा। प्लस आपका इंट्रोडक्शन वो आपके पास पूरा रिटर्न होना चाहिए, strength, weakness, long term goal, short term goal, फिर why should we hire you, इसका बहुत तगड़ा आंसर आपके पास होना चाहिए। प्लस आपकी जो लैंग्वेज है, किसी में तो आपने डी डी एस ए कर रखा होगा, सी प्लस प्लस होगी या जावा होगी, उसके बेसिक क्वेश्चंस कर लो जावा टी पॉइंट से या इंटरव्यू बिट से, ये जो कुछ वेबसाइट्स हैं इनसे उनके जनरल इंटरव्यू क्वेश्चंस पढ़ लो। फिर कोर सब्जेक्ट कर लो कंप्यूटर्स के। हालांकि एक्सेंचर के लिए तो डीबीएमएस ही बहुत है, वो ओएस और सीएन तक नहीं जाते, लेकिन आप पढ़ लो क्योंकि इन फ्यूचर पता नहीं क्या हो जाए, और अदर कंपनीज के लिए तो आपको पढ़ना ही है कोर सब्जेक्ट्स। तो ये कुछ चीजें हैं जो आपके पास प्रिपेयर्ड होनी चाहिए, आपका प्रोजेक्ट, आपका इंट्रोडक्शन के और ये चारों पांचों क्वेश्चन, तीसरा आपके कोर सब्जेक्ट्स और एचआर के क्वेश्चंस। एचआर के क्वेश्चंस जो भी कंपनी स्पेसिफिक होते हैं या जनरल होते हैं, जो आपको कहीं इन्हीं वेबसाइट्स पर मिल जाएंगे, इंटरव्यू बीट पर मिल जाएंगे, जावा टी पॉइंट्स पर मिल जाएंगे और गूगल पर मिल जाएंगे। तो आपके पास रिटर्न आंसर्स पहले से प्रिपेयर्ड होने चाहिए। कोई भी क्वेश्चन आप इंटरव्यू के अंदर जब पहली बार सुनोगे ना तो नर्वस हो जाओगे, उसका वो आंसर नहीं दे पाओगे जो आप बाद में दे सकते थे।
Exactly.
और अगर आपके पास रिटर्न होंगे, आपने रट रखे होंगे सारे क्वेश्चंस, तो आप बस वेट करोगे कि भाई तू पूछ मैं बताता हूँ <laughs> क्या पूछना है।
Exactly. Okay.
तो यही चीज है कि आप रिटर्न रखो और इस इंटरव्यू वाली प्रोसेस को थोड़ा सीरियसली लो। यानी ये नहीं कि हो जाएगा हो जाएगा, मुझे नॉलेज तो है, नॉलेज है लेकिन हम वहाँ पे बता नहीं पाते हैं कि मुझे कितनी नॉलेज है। तो अगर आपके पास एब्सोल्यूट रिटर्न आंसर्स होंगे ना तो बहुत हेल्प करेंगे। क्योंकि मेरे पास तो मेरा ग्रुप भी था, मेरे दो तीन दोस्त थे, एक मोहित है, मानस है, इनके हमारे पास ग्रुप था तो हमारे पास सारे आंसर्स लिखे हुए थे क्वेश्चंस के, और प्रोजेक्ट्स भी ज्यादा थे तो हमें हेल्प हो गई। लेकिन अगर कोई इंडिविजुअल बच्चा है तो उसे दिक्कत तो आएगी अगर ग्रुप नहीं है तो।
Exactly. So Ashish, thank you so much for uh, like sharing your whole experience.
यही सारी बात।
Even I think कि अभी तक हमारे चैनल पर बहुत ही ज्यादा डिटेल्ड इंटरव्यू एक्सपीरियंस होगा, जहां किसी ने अपने मतलब सारे क्वेश्चंस के आंसर बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किए हैं।
एंड साथ ही साथ मैं बस वीडियो के एंड में बस यही बोलना चाहूंगा, if you are a fresher और एनीवन हु हैज थोड़ा बहुत भी एक्सपीरियंस और giving interview of any company, डरो मत भाई, कुछ नहीं होता, they won't eat you, they won't like कुछ भी नहीं करेंगे वो तो। और साथ ही साथ मैं बस ये बोलूंगा, अगर आप कोई एक्चुअल इंटरव्यू में जा रहे हो and you want to like कोई एक्सपीरियंस है लाइव एक्सपीरियंस का, so you can book a mock interview as well with us, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। So I end this video and thank you so much Ashish.
हाँ, थैंक यू भैया फॉर इनवाइटिंग मी। और मैं ये ज़रूर कहूँगा कि मॉक इंटरव्यू ज़रूर दें, वो वर्थ इट है। और मुझे लगता है कि उसकी पेमेंट और ज़्यादा होनी चाहिए, लेकिन अगर अफोर्डेबल मिल रहा है तो आप ज़रूर लें, उससे बहुत हेल्प होगी आपको। थैंक यू अंशुल भाई for inviting me and giving this opportunity.
Thank you Ashish.